Hello students, a very good morning to all of you. Guys, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BIO-G पर। जैसा कि आप सभी को पता है, बच्चों के board exams चल रहे हैं और अब जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम का टारगेट है दैट इज Biology. और Biology में जितने भी चैप्टर्स हमारे 12th क्लास में आने वाले हैं उनको हमें कैसे प्रिपेयर करना है सो दैट हमारे ऑब्जेक्टिव से लेकर लॉन्ग आंसर तक सारे के सारे क्वेश्चंस प्रॉपरली हो जाएं और हम मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर सकें अपने Biology के पेपर में। तो गाइज, अगर हम बात करें 12th सीबीएसई के स्टूडेंट्स की, जिनका फोर्थ को फोर्थ मार्च को फिजिक्स का पेपर कंप्लीट होने वाला है और अगर उन्होंने फिजिकल एजुकेशन नहीं लिया हुआ है तो उनके पास 15 डेज का टाइम है, क्योंकि उनका पेपर जो Biology का है दैट इज ऑन 19th मार्च। बट जो बच्चे फिजिकल एजुकेशन लिए हुए हैं उनके पास भी अप्रॉक्स 7 डेज का टाइम पीरियड होगा। तो जस्ट डबल टाइम पीरियड है उन बच्चों के पास जो फिजिकल एजुकेशन नहीं लिए हुए हैं, और अप्रॉक्स 7 डेज का टाइम है उन बच्चों के पास जो हमारे बच्चे फिजिकल एजुकेशन लेकर चल रहे हैं। गाइज, घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको वो सारी टिप्स बताऊंगा जिससे चाहे आपके पास 5 डेज का टाइम ही क्यों ना हो, आप सारे चैप्टर्स को प्रॉपरली कवर करेंगे। तो गाइज, हम डिस्कस करते हैं कि हमें कौन-कौन से चैप्टर्स को कैसे लेकर चलना है सो दैट हम अपने सारे के सारे क्वेश्चंस को प्रॉपरली एनसीईआरटी से रीड कर सकें, अपने पीवाईक्यूज अटेम्प्ट कर सकें और अपने पेपर को अच्छा बना सकें। गाइज, अगर हम बात करें अपने Biology के सिलेबस की, तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ टोटल 13 चैप्टर्स हमारे आने हैं। अब इन चैप्टर्स को हमें कैसे स्टडी करना है, कब कब कौन-कौन से चैप्टर्स लेकर चलने हैं, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। Then we will start with one and one topic, और हम उस टॉपिक में क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, सो दैट हमारी चीजें कवर हो सके। इवन जिन बच्चों ने अभी भी एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है, अगर बच्चे चाहें तो हमारे पॉइंट टू पॉइंट जो मैं आपको डिस्कस करूंगा, अगर आपने उतना भी कवर कर लिया बच्चों, तो बिलीव मी आपके सारे क्वेश्चन सॉर्ट आउट हो जाएंगे। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं कि हमें पढ़ाई कैसे करनी है, कैसे सर हमें तैयारी करनी है। स्टिल जिन बच्चों ने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया हुआ है तो फटाफट से सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब कर दें बच्चों। गाइज, अगर हम बात करें अपने Biology के 13 चैप्टर्स की, तो गाइस 13 चैप्टर्स में हमारी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि जो हमारे चैप्टर्स बहुत छोटे-छोटे हैं, सिंपल हैं, हम पहले उनको कवर कर लें। अब इन चैप्टर्स में कौन-कौन से चैप्टर्स हम कवर कर सकते हैं, तो गाइस पहली यूनिट में हमारा जो सबसे सिंपल चैप्टर है दैट इज रिप्रोडक्टिव हेल्थ। इस चैप्टर को हम विद इन 2 आवर्स कवर करेंगे। कैसे करेंगे वो सब कुछ मैं आपको डिस्कस करूंगा। देन आफ्टर हमारी यूनिट है माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, उसमें ये चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, हर साल यहां से क्वेश्चन board exam में आपको देखने को मिलता है। तो गाइज हर एक चैप्टर का अपना इंपॉर्टेंस है। तो फर्स्ट चैप्टर हो गया हमारा reproductive health, then microbes in human welfare and then ecology unit का चैप्टर है बायोडायवर्सिटी। अब बच्चे बोलेंगे सर बायोडायवर्सिटी तो बहुत लेंथी चैप्टर है। बच्चों इस चैप्टर में सबसे पहले हमें जितने भी हमारे डेटा बेस्ड क्वेश्चंस हैं हमें उनको सॉर्ट आउट करना है। फिर जो हमारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होंगे हम उनको सेपरेटली लेकर चलेंगे। तो इस चैप्टर को हम दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे, पहले डेटा बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे, देन हम थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को लेकर चलेंगे। तो ये तीन चैप्टर्स को हमें कैसे कवर करना है हम उसके पहले स्ट्रेटजी पर बात करते हैं। Guys reproductive health, microbes in human welfare and biodiversity, ये ऐसे चैप्टर्स हैं अगर हम बैठकर प्रॉपरली लर्न करने बैठे तो ये तीनों के तीनों चैप्टर्स हमारे एक दिन में कवर हो सकते हैं और हमें करना भी है, कैसे करना है वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। देन हम आ जाते हैं अपने सेकंड टॉपिक पर कि जो हमारे सबसे टफ चैप्टर्स हैं हमें उनको कैसे कवर करना है। जैसे अगर हम बात करें फर्स्ट यूनिट की, तो फर्स्ट यूनिट को अभी हमें टच नहीं करना है एक्सेप्ट रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो हम पहले टच कर चुके हैं। हमें सबसे पहले कवर करना है अपनी सेकेंड यूनिट को, that is genetics and evolution. इसमें तीनों चैप्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेंथी हैं, तो ये तीनों चैप्टर्स कम से कम हमारे 2 दिन लेंगे। Guys first day all 3 chapters, second और थर्ड डे ये 3 चैप्टर्स हमें कवर करने हैं। कौन-कौन से क्वेश्चंस करने हैं, कैसे करना है, क्या स्ट्रेटजी है, मैं सारी चीजें आपसे डिस्कस करूंगा। देन आफ्टर फोर्थ डे पर हम चैप्टर उठाएंगे वो चैप्टर्स जो हमें बहुत इजी लगते हैं, जैसे human reproduction, human health and disease, and then last reproduction in flowering plants. इन 3 चैप्टर्स को भी अगर हम प्रॉपरली टाइम दें तो भी हम मैक्सिमम टू मैक्सिमम 2 डेज में इन चैप्टर्स को कवर कर सकते हैं। तो फर्स्ट डे 3 chapters, second and third day जो हमारे टफ चैप्टर्स थे, फोर्थ एंड फिफ्थ डे ये 3 चैप्टर्स। अब गाइज हम आ जाते हैं अपना नेक्स्ट डे पर गाइस, नेक्स्ट डे पर हमें लेकर चलना है अपना चैप्टर ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। ये बहुत लेंथी चैप्टर है, बच्चों ने इस चैप्टर को लास्ट लास्ट में पढ़ा हुआ है, तो मैं चाहूंगा आप इस चैप्टर को पूरा दिन दें। क्लियर गाइस? क्योंकि हमारे पास बहुत टाइम पीरियड है चैप्टर्स को कवर करने का। Then on last day we will cover our remaining unit, that is biodiversity, not biodiversity, it's biotechnology. तो गाइस बायोटेक्नोलॉजी में हमारे दो चैप्टर्स हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल बेस्ड है, सेकंड एप्लीकेशन बेस्ड है। तो गाइस लास्ट जो हमारी यूनिट होगी कवर करने के लिए, जहां पर बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं, दैट विल बी बायोटेक्नोलॉजी। तो गाइस अगर स्टिल अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके लिए मैं Biology को बहुत इजी बना दूंगा आपके board exam के लिए। कैसे चैप्टर्स कवर होंगे, कैसे हम क्वेश्चंस करेंगे, ये सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी time to time. Thank you so much.